फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel myhelpshivam में। दोस्तों, मेरा नाम है शिवम कुमार और प्रेजेंट हूँ आप सबके लिए एक नई वीडियो लेकर। काफ़ी सारे लोगों की डिमांड और कमेंट आ रहे थे, काफ़ी भारी संख्या में लोगों के कमेंट आ रहे थे कि Csjmu Kanpur University का जो बैक पेपर तो अभी फ़िलहाल आ नहीं रहा, उसकी अभी कोई नोटिस नहीं है, लेकिन प्राइवेट प्रमोट छात्रों का रिजल्ट भी अभी तक अटका पड़ा हुआ है। अभी तक प्राइवेट प्रमोट छात्रों का रिजल्ट नहीं आया या प्रमोट के अलावा जो भी हैं उनका छात्रों का भी रिजल्ट अभी काफ़ी सारे जो कोर्स हैं उनका रिजल्ट अभी प्राइवेट छात्रों का रिजल्ट कानपुर यूनिवर्सिटी निकालने का नाम ही नहीं ले रही। आखिर कब तक आएगा आप सभी लोगों का प्राइवेट छात्रों का रिजल्ट और Csjmu Private छात्रों का रिजल्ट क्यों नहीं निकाल रही, क्या नहीं निकालेगी इस बार, तो पूरी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो सीधा आपको नोटिस पर चल के आपको पूरी नोटिस के साथ दिखाऊंगा कि कानपुर यूनिवर्सिटी अभी प्राइवेट छात्रों का रिजल्ट निकाला भी है या नहीं निकाला है। तो सीधा हम इसकी कानपुर यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम सीधा कोई भी यहाँ पर नोटिस को भी ओपन करते हैं। तो नोटिस को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो लगातार यहाँ पर कई सारी नोटिस दी जा रही हैं उत्तर प्रदेश के युवाओं को तकनीकी सशक्तिकरण हेतु मुफ्त लैपटॉप टैबलेट की योजना, अगर आप लोगों ने फॉर्म नहीं भरा तो भर दीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर ये सारी नोटिस आप सभी लोगों को यहाँ पर मिल जाते हैं दोस्तों। सभी जो भी नोटिस आते हैं यहाँ पर कानपुर यूनिवर्सिटी पब्लिश करते हैं, लेकिन अभी जो प्राइवेट छात्रों के बारे में अभी यहाँ पर कोई भी नोटिस यहाँ पर पब्लिश नहीं किया है। तो अभी आपको मैं दूसरी जगह मैं चल के दिखाता हूँ। यहाँ पर रिजल्ट पे आप जाएंगे तो वहाँ पर कौन से छात्रों का रिजल्ट जारी हुआ है, प्राइवेट छात्र वहाँ पर कैसे दिखा रहा है प्राइवेट छात्रों का। यहाँ पर स्टूडेंट सर्विसेज पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको रिजल्ट वाला ऑप्शन मिलेगा। रिजल्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको एनुअल एग्जाम को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अगर आप लोगों का रिजल्ट आता है तो आप यहीं से चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर सेशन को आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे बीए का मैं चेक करके आपको बताता हूँ। आप यहाँ पर किसी भी सन का आप चेक कर सकते हैं 2009-10 से लेकर। तो यहाँ पर मैं 2020-21 का सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पर नेट स्लो है तो आप उसको मैनेज कर लेना दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आपको यूजी पीजी आपका जो भी है सेलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पर यूजी को सेलेक्ट करता हूँ। यूजी को सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर आपको एग्जाम टाइप सेलेक्ट करना है रेगुलर प्राइवेट। तो चलिए मैं यहाँ पर प्राइवेट को सेलेक्ट करता हूँ। तो प्राइवेट को सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे सेशन पर सेलेक्ट करना है, आपका बीए है या बीकॉम है। अभी बीए बीकॉम का ही कानपुर यूनिवर्सिटी ने प्राइवेट छात्रों का रिजल्ट यहाँ पर निकाला है। उसके बाद यहाँ पर आप first year, second, second year और थर्ड ईयर का यहाँ पर आप रिजल्ट देख सकते हैं। लेकिन अभी यहाँ पर जो प्राइवेट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी जो इसका प्राइवेट का फ़र्स्ट ईयर का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, ना अभी किसी भी कोर्स का अभी यहाँ पर फ़र्स्ट ईयर का तो प्राइवेट का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। तो कानपुर यूनिवर्सिटी लेट कर रही है, किस वजह से कर रही है इसका तो अभी किसी को नोटिस नहीं पता है, क्योंकि जब नोटिस पब्लिश करेगी कानपुर यूनिवर्सिटी तभी सभी को पता चलेगा।
तो अभी प्राइवेट छात्रों के बारे में कोई भी अपडेट यहाँ पर नहीं आई है कि वो अपना रिजल्ट कैसे चेक कर सकते हैं, क्योंकि अभी कानपुर यूनिवर्सिटी थोड़ा सा व्यस्त है, इसकी वजह से शायद वो यूनिवर्सिटी अपने छात्रों का रिजल्ट, प्राइवेट छात्रों का रिजल्ट अभी जारी नहीं कर पा रही है। दोस्तों जैसा ही जारी करेगा आपको हमारे चैनल के माध्यम से ही वीडियो मिल जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और यहाँ पर आपको कुछ एग्जैक्ट टाइम भी यहाँ पर आपको नहीं बता सकता हूँ कि कब तक ये प्राइवेट छात्रों का रिजल्ट आएगा। और इसके लिए आप अपने कॉलेज में भी इसके लिए कुछ नहीं कर सकते हैं, तो आपको सीधा कानपुर यूनिवर्सिटी को, अगर आप लोगों का ज़्यादा टाइम बीत जाता, कानपुर यूनिवर्सिटी नहीं इसका रिजल्ट जारी करती, तो आपको मैंने बताया भी था कि आप कानपुर यूनिवर्सिटी को मेल भी कर सकते हैं। तो मेल कैसे करना है दोस्तों, आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है, आपको फिर से बैक आ जाना है दोस्तों। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ईमेल, ईमेल आईडी वगैरह यहाँ पर मिल जाएगी, आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। इस ईमेल आईडी पर आप इनके Facebook, Twitter कहीं पर भी जाकर आप इनसे संपर्क कर सकते हैं कि आखिर क्यों प्राइवेट छात्रों का रिजल्ट नहीं आ रहा है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करते हुए चलना है दोस्तों, जैसे ही रिजल्ट आएगा आपको अपडेट करूँगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।